हम लोग जो है नब्बे के दशक में dharavi पर कई फिल्में देखते थे और फिल्मों में एक तो dharavi नाम से फिल्म ही थी, अनिल कपूर, ओम पुरी, शबाना आजमी, और वो खूब चली फिल्म 1993 में बनी थी। इसके अलावे भी अनेक फिल्मों में dharavi की कथाएं दिखाई जाती थी और अलग-अलग प्रकार के उसमें कैसे स्मगलिंग हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं। अब देखो वहां जो है ना एक मस्जिद नहीं है। मैं कुछ मस्जिद का नाम पर लोग सोचते हैं कि मस्जिद शायद नमाज पढ़ने के लिए नहीं हो। सुन्नी इब्राहिमिया मस्जिद, कादरिया मस्जिद dharavi, सुन्नी जामा मस्जिद, मदीना मस्जिद, सुन्नी कादरी मस्जिद, मस्जिद अबू बकर, मस्जिद मोहम्मदी अले हदीस, मदरसा इस्लामिया, जकारिया मस्जिद, जामिया मस्जिद। आप एक पूरा dharavi के मस्जिदों की एक लिस्ट हमारे पास, पता नहीं तो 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 लंबी लिस्ट है।
मैं तो यहाँ देख पा रही हूँ, बहुत लंबी लिस्ट है ये तो।
तो पहले जो ये होता है ना हमारे यहाँ की भाई वो मस्जिद है और इसका भाई मुसलमान नमाज पढ़ने कहाँ जाएंगे, तो ये नहीं है कि वहां मस्जिद नहीं है, मस्जिदों की भारी संख्या है। लेकिन जो एक मुंबई में उस मेंटेलिटी से हमारा मुंबई अभी भी नहीं निकला है कि dharavi से निकला हुआ कोई अंडरवर्ल्ड एक ऑर्डर करता था, पुलिस के लिए भी उसको काटना मुश्किल होता था। कोई पॉलिटिकल पार्टी का नेता वहां के वो विरोध करने में समस्या आती थी, कोई अगर क्रिमिनल वहां घुस गया है तो उसको निकालना कठिन होता है। तो अभी भी उस मानसिकता के कुछ लोग हैं जो उस, उस, उसके हिसाब से सोचते हैं कि आज भी हम चला लें, क्योंकि आज ट्रैफिक भी वहां बंद हो गया था। हालांकि पुलिस ने हाथ पैर जोड़ा है किसी को,
वैसे वहां वैसे भी ये जिस रोड पे वहां ट्रैफिक रेंगता है,
ट्रैफिक चलता ही नहीं है, चलता ही
हाँ रेंगता ही है,
चल ही नहीं पाता
नहीं है ट्रैफिक।
चल नहीं पता।
है, सुबह शाम जो हर वक्त।
तो, तो अभी उसने आधा रोड वहां खाली करवाया है। अब बाकी हम जो ले रहे हैं ना कि सारे मामले को एक जैसा बना देना, वहां कोई मस्जिद को लेकर के अभी तक मुंबई में कोई इतना बड़ा आंदोलन शुरू नहीं हुआ है।
कायदे से तो केवल वहां के लोग ही चल सकते हैं उसमें।
हिमाचल का केस बिल्कुल अलग है, मुंबई का केस बिल्कुल अलग है। कोई अवैध चीज है, अब वो क्या तर्क दे रहे हैं, जरा सुनिए तर्क, कि जब सड़कों पर हमारा नमाज पढ़ना बंद कर दिया गया है तो हमारी जगह भी तोड़ देंगे आप, तो हम नमाज पढ़ने कहां जाएंगे, जबकि वो पूरी मस्जिद टूटने नहीं आई है। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पहली बार उत्तर प्रदेश में, पहली बार मैं ये कह रहा हूं कि फर्स्ट टाइम उत्तर प्रदेश में 2020 में और ईद के में, रमजान में मस्जिद के बाहर सड़कों पर नमाज पढ़ना बंद हुआ है। इतने अब वही लोग अंदर पढ़ रहे हैं, नहीं तो आप मेरठ से लेके बल्कि गाजियाबाद के आगे से ही लेके आप उधर जाते मुजफ्फरनगर, शुक्रवार को सड़कों पर चलना मुश्किल होता था। तो आज कैसे वो हो गया, कैसे लोग अंदर नमाज पढ़ रहे हैं? तो इसीलिए इस समय तो मिलिंद देवरा जी चले गए हैं, वर्षा उषा गांवकर, क्या नाम है, वर्षा गायकवाड़ गई हैं, और खबर आ, खबर आ रही है कि भैया उन्होंने सुशील कुमार शिंदे को कहा है कि अभी इसको न गिराया जाए इसको, तो उन्होंने कहा है कि ठीक है हम बात करते हैं, रोकते हैं, और समीर जी कह रहे हैं शायद उस खबर में सच्चाई भी हो कि रोक दिया गया है, लेकिन ये खतरनाक कदम है।
गायकवाड़ गायकवाड़ वहां से विधायक रही है, चार बार अब सांसद है।
अगर बीएमसी ने वहां बार बार नोटिस दिया है कि आप इसके अवैध पार्ट को हटा लीजिए नहीं तो गिरा दिया जाएगा, नोटिस वहां चिपकाने नहीं दिया गया है, नोटिस जाने वाले को धक्का मार दिया गया है और फिर वहां से उसको तोड़ा भी नहीं जा सकता है।
जी।
और यह भी सरकार अगर कहती है कि ठीक है हम देखेंगे, तो फिर तो इसका
मैं आपको बीएमसी का प्रेस नोट बता देती हूँ। बीएमसी ने जो प्रेस नोट जारी किया है उसमें ये कह रही है कि नोटिस देने के बाद मस्जिद में अवैध निर्माण के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए हमारी टीम पहुंची थी, लेकिन मस्जिद के ट्रस्टीज ने बीएमसी को चिट्ठी लिखकर खुद से अवैध निर्माण हटाने के लिए चार से पांच दिनों का वक्त मांगा है, जिसे बीएमसी ने मान लिया है।
अच्छा ये
ये आपने संजौली की बात की थी हर्षवर्धन जी ने, अब यहाँ पर भी ये कह रहे हैं कि चार से पांच दिन का वक्त दीजिए और इसे भी बीएमसी ने मान लिया है।
ये पॉलिटिकल ये पॉलिटिकल स्टेटमेंट है ये, क्योंकि वहां का जो दृश्य है, आप अगर उसको टीवी पर वहां का दृश्य
पॉलिटिकल स्टेटमेंट है,
नहीं, ये बयान किसका है?
देखिए, बीएमसी ने
बीएमसी का है, बीएमसी का प्रेस नोट है,
नहीं, अगर ये बयान बीएमसी का है तो पॉलिटिकल हो या जो भी हो, अगर बीएमसी कह रही तो तीन चार दिन का समय देना चाहिए और उनको तोड़ने के लिए ठीक है, आप अपने से
प्रेस नोट है ना, ठीक है,
वो खुद अपने आप तोड़ रहे हैं, ये तो अच्छी बात है,
तोड़िए। और ये नियम भी होता है, मतलब ये
लो तो वो तो दे सकते हैं, उसमें तो कोई समस्या नहीं है।
ये इसका स्वागत करना चाहिए सर, इसका तो स्वागत होना
अगर
नहीं नहीं सुनो सुनो,
चाहिए।
बीएमसी का है तो, अगर बीएमसी का है, हाँ
अरे सर बीएमसी का है,
बीएमसी का
इसीलिए कह रहा हूं,
बीएमसी
बीएमसी का
प्रेस नोट है,
इसीलिए
बीएमसी ने बीएमसी ने दिया है, ये बीच का एक रास्ता निकालने की सुशील कुमार शिंदे की सरकार ने बातचीत करके कोशिश
प्रेस नोट है।
एकनाथ
एकनाथ शिंदे,
को,
शिंदे की है सर।
एक ना,
बोले सर एकनाथ की शिंदे की सरकार ने कोशिश की होगी, लेकिन ये निदान नहीं है।
सुशील शिंदे तो
हम लोग चार दिन सबको वेट करना चाहिए। अब मैं समझता हूं कि अगर वहां की कोई ट्रस्टी है, पता नहीं अवैध निर्माण का ट्रस्टी होगा, तो वो ट्रस्टी है तो, तो वो ट्रस्टी जो है इसको करके दिखाएं,
ठीक है सर, ठीक है सर, हम भी यही हैं। बीएमसी अब आगे चार पांच दिन के बाद क्या कार्रवाई करती है या उससे कार्रवाई करने की जरूरत भी पड़ती है या नहीं, खुद मस्जिद की कमेटी ही इस पर काम कर
या लोग भूल
नहीं,
लेते हैं।
जाते हैं,
ठीक है,
ना पड़े तो अच्छा है, लेकिन ये टालने वाला मसला नहीं होना चाहिए।
मसला है।
ठीक है।